हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि दोस्तों, गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा हाल ही में एक गजट पास किया गया है, ठीक है। इस गजट में आपको अग्निशमन सेवा से संबंधित गजट के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आखिर अब जो झारखंड अग्निशमन सेवा में जाना चाहते हैं जो भी व्यक्ति, उनके लिए क्या योग्यता दिया गया है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए आप लोग कि ये जो है गजट वो है गृह कारा एवं आपदा प्रबंधक विभाग झारखंड द्वारा, ठीक है। तो देखिए इसमें आपको बताया गया है कि संक्षिप्त नाम, मतलब ये जो है किसके लिए है, तो यह संशोधन झारखंड अग्निशमन सेवा के अवर सेवा संवर्ग, ठीक है, मतलब झारखंड अग्नि सेवा में पुलिस के लिए या झारखंड अग्नि सेवा के अवर सेवा संवर्ग ऑफिसर के लिए, ठीक है। तो इसके लिए आपके पास क्या क्या योग्यता होना चाहिए, हम लोग उसके लिए बात करेंगे। बाकी आप लोग जैसे कि झारखंड के स्थानीय नीति वगैरह है, आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसके बाद है दोस्तों यहाँ पास कि झारखंड अग्नि सेवा में आपको यदि जाना है तो उसके लिए आपके पास या तो हेवी लाइसेंस, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, या तो हेवी लाइसेंस या तो जनरल फोर व्हीलर का लाइसेंस होना चाहिए। यदि आपके पास जनरल फोर व्हीलर का लाइसेंस है तो उसे आप ट्रेनिंग में ज्वाइन करते करने के बाद एक साल के अंदर आपको हेवी लाइसेंस वहाँ झारखंड अग्निशमन सेवा में आपको जमा करना होगा। यदि आप एक साल के अंदर अगर हेवी लाइसेंस नहीं जमा कीजिएगा तो आपकी जो वैधता है वो रद्द कर दी जाएगी, आपको फिर से निकाल दिया जाएगा। तो या तो आपके पास हेवी लाइसेंस ऑलरेडी होना चाहिए या आपको ज्वाइनिंग के बाद कम से कम एक साल के अंदर हेवी लाइसेंस देना होगा, ठीक है, यदि आपके पास जनरल कोई फोर व्हीलर का लाइसेंस होगा तो, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे इसकी ऊंचाई वगैरह के लिए, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई में दोस्तों वही जो है जैसे कि शारीरिक योग्यता में तो सामान्य जाति के लिए इसका ऊंचाई जो है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है और सीना का माप इक्यासी सेंटीमीटर। ओबीसी के लिए इसमें एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर दिया गया है, सीना का माप इक्यासी सेंटीमीटर। और एससी और एसटी के लिए, ठीक है, एससी और एसटी के लिए जो हाइट रहेगा वो एक सौ बासठ सेंटीमीटर रहेगा, सीना जो रहेगा वो उनासी सेंटीमीटर रहेगा, ठीक है। तो आपको हाइट जो है इनमें, हाइट में टोटली जो है मात्र एससी, एसटी और ओबीसी, एससी और एसटी को मात्र तीन सेंटीमीटर का यहाँ पास छूट दिया गया है। यदि आपकी हाइट यदि एक सौ बासठ सेंटीमीटर ना हो तो आप इसके योग्य नहीं हो, ठीक है। तो इसमें जो न्यूनतम जो उम्र माना माना गया है वो आपका माना गया है 21 सभी के लिए, ठीक है, S C, S T, O B C, general, ठीक है, सभी के लिए न्यूनतम उम्र 21 वर्ष माना गया है। और अधिकतम उम्र जो है वो जैसे आप यूआर से हैं, जनरल कैंडिडेट हैं तो आपके लिए 28 साल है, और बाकी ओबीसी हैं तो 30 साल, और एससी या एसटी हैं तो आपके लिए 33 वर्ष का छूट यहाँ पास प्रावधान किया गया है, ठीक है।
आगे हम लोग बात करेंगे कि चिकित्सा जांच के बारे में। तो नियुक्ति हेतु उम्मीदवार को शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ होने की अनिवार्यता रहेगी। चिकित्सा जांच हेतु पुलिस अवर निरीक्षक की नियुक्ति में निर्धारित मापदंड जो होते हैं सभी का आपके पास चिकित्सा जांच में किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका जो है इसमें लिखित परीक्षा के बारे में विवरण दिया गया है कि लिखित परीक्षा का आयोजन झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि जे एस एस सी के द्वारा जो है वो लिखित परीक्षा का आयोजन कराया जाएगा, ठीक है। आ, इसमें दोस्तों आपको स्नातक अक्षर के, ठीक है, जो विशिष्ट योग्यता वाले पद हैं उनके लिए ये नियमावली का प्रावधान किया गया है, ठीक है। विशिष्ट विषय के अंतर्गत भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, गणित, वनस्पति शास्त्र, जीव विज्ञान, भूगर्भ शास्त्र विषय होंगे। प्रत्येक उम्मीदवार विशिष्ट विषयों में से किसी एक परि एक विषय का चयन हेतु परीक्षा उसी विषय पर, मतलब आपको एक विषय को चुनना होगा, उसी से आपका एग्जाम कराया जाएगा, ठीक है। दिया गया जो भी विषय है इनसे भी एक विषय आपको चूज करना है, ठीक है। इन्हीं पर आपका, इन्हीं से आपका एग्जाम जो है वो लिया जाएगा, ठीक है। वंस अगेन एक बार फिर से देख लीजिए, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, गणित, वनस्पति शास्त्र, जीव विज्ञान, भू भूगर्भ शास्त्र, इन्हीं से आपका एक विषय को चूज करना होगा, उसी से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। विशिष्ट विषय का स्तर स्नातक होगा, ठीक है। और जो इसमें स्तर जो पूछा जाएगा, जैसे कि जनरल जिला पुलिस है तो उसमें टेंथ लेवल का आता है, ठीक है। जैसे कि आपका स्पेशल ब्रांच है तो उसमें ट्वेल्थ लेवल का आता है, लेकिन ये अग्निशमन के लिए आपको कम से कम स्नातक का लेवल का क्वेश्चन उसमें पूछा जाएगा, ठीक है। आ, लिखित परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थी में से पदों की विज्ञापन संख्या, मतलब जितना पद वहाँ पास आवंटित किया जाएगा उसके दुगना जो है वो बुलाया जाएगा आपको शारीरिक परीक्षा के लिए, ठीक है। जो भी शारीरिक परीक्षा जांच होगा दुगना उसमें बुलाया जाएगा, ठीक है। ऐसे तो झारखंड में दस किलोमीटर और पाँच किलोमीटर का रनिंग का प्रावधान ऐसे किया गया है, ठीक है। और बाकी है इधर अपील वगैरह के बारे में कि यदि आपका जो है गलत कुछ मेडिकल वगैरह किया गया है तो आप फिर से उसको क्या कर सकते हैं, इसको फिर से आप नपवा नपवा सकते हैं रांची रांची में जा कर के, ठीक है, झारखंड अग्निशमन सेवा के सेंटर में जा कर के, ठीक है। इसके बाद मतलब मेनली इसमें यही था दोस्तों कि आपके पास हेवी लाइसेंस या जनरल लाइसेंस होना चाहिए। हेवी लाइसेंस रहेगा तो और अच्छा है, यदि जनरल लाइसेंस आपके पास है तो आप तो ऐसे ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन आपको ज्वाइनिंग के बाद एक साल के अंदर हेवी लाइसेंस वहाँ पास देना ही होगा, ठीक है। नहीं दीजिएगा तो योग्यता आपकी रद्द मानी जाएगी। तो यही था आपका कि क्या योग्यता होना चाहिए वगैरह, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही दोस्तों। यदि आप जे एस एस सी एग्जाम से रिलेटेड कोई भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में एक बार चेकआउट जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।